जय हिंद, नमस्कार, कैसे आप सभी? आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और अभी की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो आपका परीक्षा होगा, उस परीक्षा को लेकर के जो पेपर होगा, बहुत स्टूडेंट हमें व्हाट्सअप किए हुए हैं कि सर जो पेपर होगा, उस पेपर जो आउट होता है, वायरल क्वेश्चन होते हैं, उसके बारे में। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, चूँकि इस वीडियो को सभी लोग देख रहे हैं, बहुत लोग टीचर भी देख रहे होंगे, सबको पता है कि जो बिहार में है कोई भी एग्जाम हो, उस एग्जाम में अगर पेपर लीक नहीं हो तो एग्जाम एग्जाम नहीं होता है। बीपीएससी का क्वेश्चन कई बार लीक हुआ, बिहार पुलिस का कई बार लीक हुआ, और हमेशा होता ही होता है। अभी पिछले दिन लीक हुआ है, है ना। तो स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि सर जो मैट्रिक इंटर है वो मैट्रिक इंटर का भी तो लीक होगा? जी बिल्कुल लीक होगा, बिल्कुल लीक होता है। चूँकि इस वीडियो को बहुत लोग देख रहे होंगे, बहुत जो भी है, मैं खुला बोल रहा हूँ इस वीडियो पर, तो यूट्यूब पर के वीडियो कहीं जा सकता है, लीक होता है। बिहार बोर्ड का मैट्रिक का भी पेपर लीक होता है, इंटर का भी लीक होता है, हमेशा लीक होता है। अब बात ये हुआ कि स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर हम तो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, जब लीक हो जाएगा तो हमको दिक्कत होगा। जी सुनिए, बात ये है ना कि बिहार बोर्ड का जो लीक है ना, लीक की बात है, लीक की बात ये होता है कि जो एग्जाम जो होते हैं, एग्जाम जो समय होता है, उस समय से आधे घंटे पहले, 25 मिनट पहले, 20 मिनट पहले पेपर हर मोबाइल पर, हर बच्चा के मोबाइल पर पहुंच जाता है। किसी किसी के यहाँ 40 मिनट पहले ही आ जाता है, एक घंटा पहले ही आ जाता है, ऐसा होता है। ये क्यों होता है कि कहीं कहीं किसी किसी सेंटर पर क्या होता है ना कि पहले ही पेपर खुल जाता है, जिसके बाद से स्टूडेंट कोई होते हैं ना, मोबाइल से फ़ोटो खींच करके या कोई फ़ोटो खींच करके को, कोई टीचर ही है, फ़ोटो खींच करके भेज दिए एक स्टूडेंट पर, और एक स्टूडेंट पूरा के पूरा सब पर अपने दोस्त से भेजा, उस वो उसके दोस्त से भेजा, वो स्टूडेंट दूसरे दोस्त से भेजा, ऐसा करते करते पाँच मिनट के अंदर ही पूरा पूरा फैल जाता है, हर बच्चे के पास फैल जाता है। तो हर साल कितना हो भी कड़ाई किया जाए, कितना हो भी कड़ाई किया जाए, कितना हो भी नियम लगाया जाए, हर साल लीक होता है पेपर आपका आधा घंटा पहले, और आधा घंटा पहले पेपर आपके आ ही जाता है हर हर बच्चे के पास। आधा घंटा नहीं तो कम से कम बीस मिनट पहले तो आ ही जाएगा, कभी कभी तो चालीस मिनट पहले आ जाता है, फोर्टी फाइव मिनट पहले आ जाता है। तो पेपर ये तो आपका आएंगे ही आएंगे। अब रही बात कि जो स्टूडेंट बोल रहे हैं, ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि जो स्टूडेंट बोल रहे हैं कि सर मैं पढ़ाई किया हूँ, तो देखिए आप पढ़ाई किए हुए हैं तो पेपर जो आपके सामने आएगा उससे जो स्टूडेंट है ना, जो नहीं पढ़ा है स्टूडेंट ना, तो ना जो स्टूडेंट पढ़ा ही नहीं है ना, उसको एग्जाम में बैठा दिया जाए और बैठा कर उसको बुक दिया जाए, बुक, और कहा जाए कि लो लिख लो, उससे नहीं हो पाएगा, क्योंकि पता ही नहीं कौन टॉपिक कहाँ पर है। अगर आप पढ़े हुए हैं ना, आप पढ़े हुए हैं ना, तो आप कर सकते हैं। अब के पढ़े हुए हैं, आपको बुक दे दी जाए और आपका पेपर दे, दे दिया जाए, तो आप तुरंत ही खोज करके एक घंटा पहले ही बना कर के उस पेपर को सॉल्व कर दीजिएगा। लेकिन जो नहीं पढ़े हुए हैं वो तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जानते ही नहीं है टॉपिक कौन कहाँ पर है। तो सबसे पहले महत्वपूर्ण है कि पढ़ना जरूरी है। अब देखिए, चूंकि यहाँ पर जो नहीं पढ़े हुए हैं, पेपर लीक होने से आधा घंटा पहले आने से किस किस में लाभ होता है बच्चों का, जो नहीं पढ़े हुए हैं कहाँ पर लाभ, लाभ होता है? ऑब्जेक्टिव में, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में तो आप पढ़े हैं तो नहीं, नहीं पढ़े हैं कोई मतलब नहीं है। आप एक बुर्बक लड़का है ना, वो जान गया कि हाँ क्वेश्चन नंबर एक का आंसर ए होगा, वो टिक कर दिया ना तो उसके पढ़ा है चाहे नहीं पढ़ा उसे मतलब नहीं है। तो जो आधा घंटा पहले पेपर लीक होता है वो क्या होगा, उस अगर पहले पेपर लीक होता है तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का अगर आंसर मालूम चल जाता है हर बच्चे को तो नहीं पढ़ा वो भी आपको बना करके आएँगे। अब इसमें होता क्या है कि अगर पेपर लीक होता है तो आधा घंटा पहले आता है तो बहुत का ऑब्जेक्टिव तो कर ही लेते हैं लोग और साथ में सब्जेक्टिव भी कर लेते हैं। तो जो लड़के जो पढ़े लिखे हुए हैं, बहुत देखे होंगे बहुत बार कि गांव में आपके क्या होते हैं कि वो लड़का पढ़ता नहीं था, है ना, और अच्छा उसका अच्छा नंबर आया है। और बहुत ऐसा होता है कि लड़का बहुत पढ़ने वाला होता है, उसका कम नंबर आता है, ऐसा होता है। तो देखिए ऐसा होता क्यों है कि पेपर लीक होने के बाद सब, है ना, तो पेपर लीक होगा तो कौन लाभ लेंगे, जो नहीं पढ़े हुए हैं वो भी निकल जाएंगे, है ना। अब बात यहाँ पे ये रही कि स्टूडेंट बहुत बोल रहे हैं सर कि पेपर लीक होगा, और कुल मिला करके जो पढ़े लिखे हैं वो भी, और जो नहीं पढ़े लिखे हैं वो भी, जो पढ़े लिखे हैं लगभग लगभग सगरी, मतलब कि कुछ कुछ ऐसे होंगे जो जो सोचेंगे क्या कि पेपर लीक ना हो, मैंने पेपर हमें ना मिले, लेकिन सब लोग भी लगभग नाइन्टी परसेंट से ऊपर बोल रहे हैं बच्चे के सर पेपर आता है तो हमें भेज दीजिएगा, हमें भेज दीजिएगा, हमें भेज दीजिएगा, ठीक है। देखिए भेजने की बात यह है, तो भेजने की बात आपसे बोलें कि हम ही नहीं, आपके जो भी टीचर हैं ना सब भेज देंगे, क्योंकि आधे घंटे पहले सबके पास हाजिर रहेगा पेपर, वो सबके पास हाजिर रहेगा, पता है, ठीक है। हर साल दे, देखते आ रहे हैं लोग, चूँकि जो टीचर देख रहे हैं वो जानते हैं। बताइएगा आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ऐसा होता है कि नहीं होता है। आपका पेपर जो होता है मैट्रिक हो चाहे इंटर, आधे घंटे पहले आपका मोबाइल पर आता होगा, गारंटी है। हाँ, उसका आंसर बना करके अगर जितना ही अच्छा जल्दी आंसर बना के भेजिएगा उतना ही आपके स्टूडेंट जो होंगे लाभ उठा सकते हैं, ठीक है। तो पेपर लीक हो, हम लोग नहीं चाहेंगे, चाहे कोई भी नहीं चाहेंगे कि पेपर लीक हो, क्योंकि पेपर लीक हो, होगा अच्छी बात नहीं है। ये हमारा क्या होगा, बदनामी के बाद, बोर्ड का, बिहार का, हम लोग का बदनामी के बाद। लेकिन क्या किया जाए, हम चाह करें कि पेपर लीक ना हो, हम चाहें अगर आप चाहें थोड़ी ना होगा। जो अधिकारी है, जो स्टाफ है, जो पेपर लेकर रखते हैं, उन लोग अगर उसे सिक्योर रखेंगे तभी पेपर बच सकता है, और न लीक तो होगा ही होगा। और हर साल लीक होता है और हर साल लीक होता है, गारंटी इस साल भी आपका लीक होंगे ही होंगे, है ना। तो अब रही बात कि स्टूडेंट जो बोल रहे हैं कि पेपर हमें चाहिए, ठीक है, कुल मिला करके मेरा कहने का यही बात है, जो पेपर पेपर बोल रहे थे ना, तो उसके लिए क्या है ना कि अगर पेपर आता है, अगर आएगा तो ऐसा बात नहीं कि मतलब कि हम आपको देंगे, कहाँ से देंगे हम, अगर हमारे मोबाइल में कोई भेज दिया तो, ठीक है, समझ रहे हैं ना, भेज दिया तो उसका आंसर बना करके हम डाल देंगे। कहाँ डालेंगे भाई आपको? अब देखिए ये कोई ज़रूरी नहीं है, पेपर जब लीक होता है ना तो बहुत ही पेपर आते हैं, कोई उसमें ओरिजिनल होता है, कोई उसमें डुप्लीकेट होता है, पिछले साल के फोटो खींच करके भेज दिया करते हैं लोग। तो जो स्टूडेंट होते हैं क्या होते हैं, उसी को याद कर लेते हैं, जाते हैं एग्जाम में देखते हैं कि क्वेश्चन अलग है, अलग ना है उसमें। तो इसलिए आप लोग से इसमें देखिए मेन बात है कि पेपर आता है तो पहले पहचानना जरूरी है कि पेपर कौन सही है कौन गलत है, और पहचाना जाता है उसका आंसर बना कर दिया जाएगा तो आप लोगों का पूरा अच्छा मतलब कि आपको फ़ायदा हो सकता है, उसे देख करके एग्जाम में अच्छा आप लोगों को नंबर ला सकते हैं, है ना। तो पहले देखिए, अगर आप चाहते हैं क्या पेपर माने सही सही जिसका आंसर हो, आंसर उसके पहले, एग्जाम के पहले सही आंसर है, हमारा गेस भी रहेगा उसमें, गेस क्वेश्चन हम देंगे आपको, समझिए, गेस कहना है उचित है हमारे लिए, ठीक, गेस आपको देंगे, पूरा लड़ेगा आपका गेस हमारा, ठीक, आप गेस देंगे, है ना। तो आप लोग, है ना, आपके दो घंटा पहले आप गेस देंगे आपको हम, तो उसमें आपको पूरा लगेगा। उसके लिए आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना पड़ेगा, जो जुड़े हुए हैं उसको नहीं जोड़ना है, है ना। या आपको एक फ्री व्हाट्सएप ग्रुप है, उसमें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, जाकर वहाँ जुड़ जाएंगे आप लोग, ठीक है, वहाँ से आप लोग जुड़ सकते हैं या टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं, सब लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया है। और देखिए पेपर लीक की जो बात है, ये मैं नहीं चाहूँगा, चाहे कोई नहीं चाहेगा कि पेपर लीक हो, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको जो पेपर है ना एक घंटा पहले आएगा तो आपको दे दूँगा। मैं आपसे ये बोल रहा हूँ, अभी भी मैं आपसे ये बोल रहा हूँ कि जब मैं गेस को दूंगा क्वेश्चन, गेस आपको एक घंटा पहले ही, आप समझ जाओ, पूरा आपके लड़ेंगे, पूरा ए टू जेड, ठीक है, आपको लड़ेंगे। आप जुड़ जाइए, आप लोग जो व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े, ग्रुप में पहले से जुड़े हुए हैं उनको दोबारा नहीं जोड़ना है, है ना। नीचे व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक है, वहाँ से जाकर जुड़िए, ठीक है। और एक बात आप लोग बताइएगा, जो भी यहाँ पर देख रहे हुए हैं कि बिहार में अभी परीक्षा की स्थिति क्या है, क्या चल रहा है, हर पेपर बीपीएससी के पेपर लीक हो जाता है, तो मैट्रिक इंटर का कौन पूछ रहा है भाई, ये कौन खेत की मूली है, ये तो होगा ही होगा, ठीक। तो जो समझदार है समझ चुके हैं, ठीक है। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जय हिंद।